हेलो फ्रेंज तो आज महर्याना प्लीस फीमेल कॉंस्टेबल पेपर जो 19.02.2021 को मोर्निंग सिफ्ट में वाय उसका सॉल्यूशन करने जा रहे और उसमें मैं आपको मैस का सॉल्यूशन बताने वाला हम फूल डिटेल अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर ले क्योंकि मैं यहाँ पे H, S, S, C दवारा जितने भी एक्जाम लिये जाते हैं उनमें मैस का जो पोर्षन होता है उसको मैं यहाँ पे आपको सॉल्यूशन करवाता रहता हूं ठीक है तो चैनल को सबस्क्राइब कर ले चलते हैं अपने फर्स्ट क्योशन की बजती है तो तीस मिनिट में एक साथ कितनी बार बजती हो क्लियर है ना तो यहाँ पे देखो क्या करना है अपने को अपने को इसका LCM ले लेना है किसका 2, 4, 6, 8, 10 और 12 का और वो कैसे लेना LCM वो धान से सुनो देखो सो ट्रिक लगाएंगे इसमें 4, 2 से पुरा-पुरा बजता है 2 अटाओ, 8, 4 से पुरा-पुरा डिवाइड होता है 4 अटाओ, और आपका जो 12 है वो 6 से पुरा-पुरा डिवाइड होता है 6 अटाओ, तो अपने पास एक तो 8 बचा, इसको 8 लिख लो, एक अपने पास 10 बचा, इसको क्या लिख लो, इसको लिख लो 5 इंटू मे टू और एक अपने पास 12 बचाईस को लिख लो आप 4 इंग 2 में 3 तो 8 तो आ जाएगा अपना 5 भी आ जाएगा और एक के आ जाएगा अपने पास 3 तो 8 पे जो 40 और 40 की 3 से करोगे तो 120 अना 120 यहां पे second आ रहे हैं तो देखो अपने पास 30 मिनिट है तो 30 को second बनाएंग तो 60 बटे 120 तो 6 दू निवारा तो यह आया 15 15 में एक और जोड़ना है क्योंकि पहले एक गंटी ने बजना स्टार्ट किया होगा तभी यहां पे स्टार्ट होगा काम एक गंटी ने बजना स्टार्ट किया इसलिए हम पहले इसमें एक जोड़ेंगे तो 15 प्लस एक 16 तो आंसर 16 आना चाहिए option C option C हहां पे बिल्कुल सही होता है अपना next question देखते है ठीक है question में क्या बोल रहा है कि if A minus B is equal to 3 and A square plus B square is equal to 29 find the value of AB आपको AB की value बताने तो भाई हम A minus B is equal to 3 लेके चल देंगे squaring कर देंगे both side तो A minus B का whole square is equal to 3 का square 9 और यहां से आप A square plus B square minus 2 AB लिखके is equal to 9 बोल सकते हो A square plus B square की जगह आप लिख सकते हो 29 minus 2 AB as it is equal to 9 2 AB को उधर ले जाओ 9 को इदर लेके आओ तो 29 minus 9 is equal to 2 AB और भाई यहां पर आपका 20 आया is equal to 2 AB AB is equal to कितना है 10 AB is equal to 10 आया जो option A में है option A हाप पर आपका बिलकुल ठीक होता है next question देखते है question में क्या बहुल रहे कि अपने पास 324 coin है 324 coin है कुछ coin तो 20 पईसे के कुछ coin अपने पास 25 पईसे के 324 coin है आपके पास कुछ coin आपके पास 20 पईसे के और कुछ coin आपके पास 25 पईसे के 25 पईसे के तो आपसे क्या पूछ रहे कि बहुल क्या रहे है sum of rupees rupees कितने होगी खेतर number of 25 पईसे coin कितने है यह नोड़ की कितने है यह पूछ रहा है तो हमें क्या करना है mission है तो पैसे कितनी के 300 माइनस में 6480 अपोन में अपोन में क्या करदेंगे इन दोनों का difference 25 पैसे के coin आ जाएंगे तो 25 में से 20 गया तो 5 आपके पास भई कितना एगा 620 आएगा ना 620 आएगा और अपोन में 5 जो कटके कितना है 124 कितना है 124 तो 25 परीसे के कोई 124 होंगे D option बिल्कुल ठीक होता है next question देखें तब अपना next question देखते हैं इसमें value पुट करके ही आप direct answer निकाल सकते हो बोलता है कि ABC are non zero numbers ना non zero है ABC A plus 1 by B is equal to 1 and B plus 1 by C is equal to 1 then the value of ABC तो देखें यार यहांपे A को तो आप माल लो 2 माल लो और B को माल लो minus 1 अगर आपका B minus 1 होगा तो यहांसे आप 1 by C से C निकाल पाओगे ना B minus 1 होगा यहांपे ना तो minus 1 उदर जाके plus 1 हो जाएगा तो 1 plus 1 2 तो C की value 1 by 2 होगे तो A आपने 2 माना B आपने माना minus 1 और C की value हमने क्या निकाल लें 1 by 2 हम ABC की multiply कर लेंगे ABC की multiply कर लेंगे तो यह A है यह B है और यह C है और काट कीट के आया minus 1 हो तो answer होगा अपना D D option बिल्कुल ठीक होगा D option बिल्कुल ठीक होगा next question देखे next question में क्या बोल रहा है कि एक group के अंदर seven men है seven men है और six women तो हमें इन में से पाच person select करने है पाच person select करने है जिन में कम से कम तीन men हो कम से कम तीन men हो और उसको select करने के कितने लिए यहां पर बनेंगे तो यह question आपका सिदा सिदा permutation और combination के उपर है आप direct बना सकते हो तो देखो भई तीन मैन कैसे कैसे कम से कम तीन मैन कैसे कैसे सलेक्ट होंगे या तो तीन मैन होंगे पांच लेने दो वूमेन होंगे पहला केस पलस दूसरा केस क्या होगा या फिर आपके चार मैन होंगे कम से कम तीन मैन जादा भी हो सकते हैं एक वूमैन होंगे और तीसरा केस क्या बन सकता है यहाँ पे आपके पाँज पाँज के पाँज मैन होँगे अब 0 होगे पाँज के पाँज मैन पाँज हे परसन लेने देखो या भी पाँज या भी पाँज अब भाई combination लगा तो बिल्कुल आसान सा formula होता, अपने पास 7 men है उन में से 3 select ऐसे तो होंगे 7C3, इन 2 में 2 women है, लेनी है 6 women में से, तो 6C2 लेंगे, 6 women में से 2 लेनी है तो ऐसे तो लेनी है, अब भई अपने पास 7 men है, उस में से 4 men लेने है, तो 7C4 6 women में से 1 women लेनी है, तो 6C1 ऐसे ही साथ में से पांच में लेने है तो यह यह हम यहाँ पर सोल कर लेंगे सोल करना मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ कैलकुलेशन आप खुद कर लेना क्योंकि आपका टाइम खराब हो गई इससे बई देखो 7 इंटू में 6 इंटू में आप 5 अपोन में 3 इंटू 2 इंटू 1 करोगे जैसे 7 इंटू 3 मिल जाए ना तो आप 3 स्टेप निचे 3 है तो 3 स्टेप बैक जाके और निचे 3 इंटू 2 इंटू 1 तक आना है ठीक है ऐसे ही यहाँ पर समझे हम जैसे यह 6 है और निचे 2 तो आपको दो स्टेप पिछे आने 6 इंटू 5 और निचे 2 इंटू 1 ठीक है और यहाँ पर पलस करने हम अना सारे वे को जोड़ेंगी क्या क्या तरीक के स्लेक्ट करने क्या हो सकते है 7 C 4 है जैसे 7 इंटू में 6 इंटू में 5 इंटू में 4 4 स्टेप पिछे गए हम निचे 4 इंटू में 3 इंटू में 2 इंटू 1 ठीक है इंटू में 6 C 1 को आप 6 कोई दिक्कत नहीं और यहाँ पर आप 7 इंटू में 6 इंटू में 5 इंटू में 4 कितने स्टेप जाओगे 5 तो 4 ही गए है एक स्टेप और 3 और निचे 5 4, 3, 2, 1 तो थोड़ा बहुत ना आपको यहाँ पर कातना पिटना सिखा देता हूँ यह नहीं कि आप मल्टिप्लाई करने लग जाओ इनकी मल्टिप्लाई नहीं करने आपको ना जैसे 5, 4, 3 से डारेक 5, 4, 3 कैंसी लोर है ऐसे कातने 2, 3, 6 तो यहाँ से कितना जाएगा यह 2, 3, 6 अब इनकी सब की मल्टिप्लाई कर लेना इनकी मल्टिप्लाई कर लेना जो उपर बचे इनकी कर लेना प्लस इनकी कर लेना इन सब को जोड लेना अलग-लग मल्टिप्लाई करके जोड लेना आपका आंसर 756 आएगा क्योंकि अगर मैं यहां पर multiply करने लग गया और जोडने लग गया तो बहुत टाइम लग जाएगा तो 756 आंसर आने वाल है तो इस तरह से आपको इस टाइब के question करने next question देखते हैं यह question देखते हैं बिल्कुल आसान सा है कहते है कि 3-3-3-3-3-1-0-1 times क्या हो तो देखो यहां पर 101 बार ऐसे जोडना है 3-3-3-3-3-3-3-3-3-3-3 ऐसे कितने नंबर लिखने है 101 लिखने है वो उनका add करना है उनका क्या करना है add करना है ठीक है अब ध्यान देना यहां पर पहला नंबर किस से कट रहे है दूसरे से कट रहे तीसरा नंबर चोथे से कट रहे है तीसरा नंबर चोथे से पाँचवा नंबर चठे से ऐसे 99 वाँ नंबर जो होगा वो 100 से कट जाएगा 99 वाँ जो नंबर होगा वो किसे कट जाएगा 100 से तो मतलब 100 तक तो यह सम कट रहे है फिर उसके बाद वो पहला था और सोवा माइनस का सोवा माइनस का और 101 जो नंबर होगा वो प्लस का ही तो रहा होगा यह तो कटी जाएंगे सब तो यह नंबर बचेगा खल तो यहां पर option A बिल्कुल सही answer थ्री आंसर आएगा इसका अंसर थ्री आएगा नेक्स्ट क्योप्षन देखते हैं क्योप्षन बिल्कुल आसांसा है यह कहता है कि 6 परतिशत की दर्स से 18 महिने में 2000 पर कितना सिंपल इंट्रेस्ट का फोर्मूला आसांसा है पी आर्टी बाई हैं ठीक है तो यहां पर अपने यह बारा को नीचे भी लेख के आसा के साथ में ना अब इनको कार्ड़ वही दो जिरो से दो जिरो के इंसिल छे दूनी बारा और यह कितने वेगाए दस पे तो दस के 18 से 180 रूपी 180 अना उप्षन सी उप्षन सी बिल्कुल क्रेक्ट होता है नेक्स्ट क्योप्षन देखें एक स्पीड इन किलो मिटर पर हाओर बताने है तो इस्पीड का फोर्मूला होता है डिस्टेंस अपोर में टाइम तो छेस्टो अपोर में पाच तो एक मिनिट में कितना गया वो एक मिनिट में गया एक्सोबीस मिटर 120 मीटर अपने को किस में बताने है अपने को स्पीड किस में बताने है किलो मीटर पर होर में बताने है तो 120 को किस से मिल्टिप्लाई कर देंगे 60 से ठीक है 120 को जो 70 से मिल्टिप्लाई करोगे तो आएगा 200 कितना आएगा 200 तो ये 200 मीटर है अपने को किलोमेटर बताने पर और तो किलोमेटर कितने होंगे 7.2 किलोमेटर 7.2 किलोमेटर उप्सन C में है उप्सन C बिल्कूर होता है ठीक next question देखे